गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम आपको पहली कविता के बारे में बता रहे हैं। कविता का नाम है एक गीत, जो निशा निमंत्रण हरिवंश राय बच्चन जी की पुस्तक से ली गई है। इसके कवि हरिवंश राय बच्चन जी हैं और ये हालावाद के प्रवर्तक हैं। पहली पोयम है इनकी एक गीत, जिसमें जिस पोयम की हम पंक्तियों की व्याख्या करने जा रहे हैं, उसे सभी बच्चे ध्यान से सुने। दिन जल्दी जल्दी ढलता है, हो जाए न पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं, यह सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है। दिन जल्दी जल्दी ढलता है। यहाँ ढलना का अर्थ है अस्त होना, पथ का अर्थ है रास्ता, मंजिल का अर्थ लक्ष्य, दिन का पंथी जैसे सूर्य, राही, पथिक या राहगीर, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। प्रस्तुत पंक्तियाँ जो हैं अपनी पाठ्यपुस्तक भाग दो आरोह में संकलित एक गीत कविता से ली गई है, जिसके कवि श्री हरिवंश राय बच्चन जी हैं। कवि ने कहा है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, यानी कि कवि कहते हैं कि दिन जल्दी जल्दी बीतते हैं, अर्थात समय बहुत जल्दी बीत जाता है। वक्त कभी रुकता नहीं, बीता समय कभी वापस नहीं आता, रास्ते में कहीं रात न हो जाए और तुम्हारी मंजिल भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। यह सोचकर यह सोचकर मंजिल का जो पंछी हो, पंथी होता है या यात्री होता है, वो जल्दी जल्दी घर जाने की लालसा में अपने कदमों को बहुत तेज कर लेता है। तो दिन जल्दी जल्दी ढलता है, इसलिए कि दिन जल्दी जल्दी बीत रहा है और सबको अपने घर जाने की जल्दी है। प्रश्नों के उत्तर इन्हीं में से आपको मिल जाएँगे। इस इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य है। कवि ने अपनी रहस्यमयी चेतना का चित्रण किया है। जल्दी जल्दी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। भाषा खड़ी बोली सरल, सहज तथा प्रभावमयी है। तत्सम और तद्भव शब्दावली का प्रयोग हुआ है। शांत रस का प्रयोग हुआ है। दिन का पंथी में प्रतीकात्मकता है। दूसरी पंक्तियाँ, बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। प्रत्याशा कहते हैं आशा।
नीड़व कहते हैं घोंसलों से, झांकना कहते हैं देखना। परों में यानी पंखों में, चिड़िया के जो पर होते हैं उन पंखों में। तो इस प्रकार यहाँ पर चिड़िया के बच्चे, चिड़िया अपने बच्चों के लिए दाना लेने दूर जंगल में गई है और उसके बच्चे प्रतीक्षा में अपने जो घोंसले हैं उनसे झांक रहे हैं। चिड़िया भी यह जानती है कि दिन जल्दी जल्दी ढल रहा है। उससे मिलने के लिए उसके बच्चे आशा में हैं कि वो उनके लिए भोजन लेकर आ रही है। यह सोचकर चिड़िया के पंखों में एक बहुत तेज गति आ जाती है और वो चंचल हो जाती है क्योंकि दिन जल्दी जल्दी ढलता है। इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य चिड़ियों का बच्चों के प्रति वात्सल्य भाव का प्रयोग हुआ है। खड़ी बोली, सरल, सरस भाषा का प्रयोग हुआ है। मुक्तक छंद है। अनुप्रास, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। तत्सम तद्भव शब्दावली का प्रयोग हुआ है। प्रसाद गुण और वात्सल्य रस का प्रयोग हुआ है। अभिधा शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। अब तीन, तीसरी पंक्तियों में हम आपको बताते हैं, मुझसे मिलने को कौन विकल, मैं हूँ किसके हित चंचल, यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विह्वलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। विकल कहते हैं व्याकुल, हित कहते हैं के लिए, प्रश्न स्थिर करता है यानी कि सुस्त करना, उर कहते हैं हृदय और विह्वलता कहते हैं व्याकुलता। यहाँ पर कवि कहता है कि पता नहीं मुझसे मिलने के लिए कौन व्याकुल है, कौन मुझसे मिलने की आशा लगाए हुए है, किसके लिए अपनी गति को तेज करूँ। मनुष्य के मन में उठा यह प्रश्न उसके पैरों को कमज़ोर बना देता है, कमज़ोर बना देता है और वह उसके हृदय में व्याकुलता भर देता है। जो व्यक्ति मंजिल को प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं वे अपनी गति को और भी ज़्यादा तेज कर लेते हैं, उनमें कुछ कर करने का एक जज्बा होता है। कवि ने यहाँ पर इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य, कवि ने राही के पथ से ध्यान भटक जाने की ओर संकेत किया है। प्रश्न अलंकार है क्योंकि यहाँ पर पंक्ति में पीछे प्रश्न चिन्ह लगा हुआ था, इसलिए इन पंक्तियों में प्रश्न अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश, स्वर मैत्री तथा अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। भाषा सरल, सहज व सरस है। तत्सम शब्दावली का प्रयोग हुआ है। मुक्तक छंद है। प्रश्न शैली में जिज्ञासा का भाव उत्पन्न किया है। चित्रात्मक शैली, बिंब योजना सार्थक व सटीक है। प्रसाद गुण का प्रयोग है। बच्चों, मुझे पूर्ण आशा है कि आपको ये कविता अच्छी तरह से समझ आई होगी। इस कविता को और इसके साथ प्रश्न जो आपकी पुस्तक में हैं, आप इनको अपनी अभ्यास पुस्तिका पर उतारिए। ये आपका होमवर्क है और इसको बहुत अच्छी तरह से आप तैयार करें।